Hello friends, welcome back to your favourite channel study with Jenny. आज मैं आप लोगों के लिए Historiography से रिलेटेड टू स्कॉलर्स की वीडियो लेकर आई हूँ। इस वीडियो के अंदर हम फर्स्टली जो स्कॉलर्स की बात करने वाले हैं वो है Nizamuddin Ahmed. सेकेंडली जो स्कॉलर्स हैं जिनका नाम है Abdul Qadir badayuni. तो इन दोनों हिस्टोरियंस को हम वन बाय वन करके देखेंगे। तो without waste time let's start video. तो Nizamuddin Ahmed और Abdul Qadir badayuni क्या है, इन टू इम्पोर्टेंट हिस्टोरियंस हैं। किसके टाइम पीरियड के हैं ये? अकबर के टाइम पीरियड के हैं। तो फर्स्टली मैं बात करूंगी कि जो अबुल फजल हैं वो अकबर के कोर्ट हिस्टोरियंस हैं, बट ये दोनों जो हिस्टोरियंस हैं Nizamuddin Ahmed एंड Abdul Qadir badayuni, ये अकबर के टाइम पीरियड के नॉन कोर्ट हिस्टोरियंस हैं। अब ये दोनों हिस्टोरियंस हैं, ये किस लिए पॉपुलर थे, किस लिए इन दोनों हिस्टोरियंस को जो प्रसिद्धि मिली, वो इनको प्रसिद्धि मिली थी कि इस, ये जो भी History लिखते थे वो एक डिसिप्लिन में लिखते थे। तो इतिहास, इतिहास को एक अनुशासित होकर लिखने के लिए इनको पॉपुलैरिटी मिली थी। ये दोनों ही स्कॉलर्स ये मुस्लिम रूलर्स के बारे में इन्होंने जितनी भी मुस्लिम रूलर्स की जो अचीवमेंट्स रही, उनके जो रिकॉर्ड रहे, उनके बारे में लिखा है। इन दोनों, इन दोनों स्कॉलर्स ने क्या है, बहुत सारे मुस्लिम रूलर्स के बारे में वॉल्यूम्स लिखे। तो फर्स्टली जो हमारे यहाँ पर स्कॉलर्स हैं उनका नेम है Nizamuddin Ahmed. अब हम ये देखेंगे कि Nizamuddin Ahmed कौन थे, इनके फादर कौन थे। तो Nizamuddin Ahmed किसके सन थे? ख्वाजा मुकीम हरावी के। तो ये वन मार्क्स के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो ख्वाजा मुकीम हरावी कौन थे? बाबर एंड हुमायूं की टाइम पीरियड के एक नोबल थे, कुलीन थे। अब Nizamuddin Ahmed थे वो वेल एजुकेटेड पर्सन्स थे। इनको History के अंदर और साथ ही साथ लिटरेचर के अंदर स्टडी करने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था। जब इनको ये पता चला कि इंडियन History के ऊपर एक कोई प्रोजेक्ट है और उसको थ्री वॉल्यूम्स के अंदर कवर करना है, तो उन्होंने जितने भी मुस्लिम रूलर्स थे उनकी इंफॉर्मेशंस को गैदर करने के लिए, अबाउट this matters को बारे में इंफॉर्मेशन गैदर करने के लिए एक व्यक्ति को अपॉइंट किया। उस व्यक्ति का नाम था मासूम बाकरी। अब हम बात करें जो Nizamuddin Ahmed थे, इन्होंने बहुत सारे एक्सपीरियंस को गेन कर रखा था। किस किस फील्ड में इन्होंने एक्सपीरियंस को गेन, गेन किया था? तो फर्स्टली हम बात करें कि जो Nizamuddin Ahmed था, इन्होंने जो प्रोविंशियल, प्रोविंशियल था और साथ ही साथ जो कोर्ट थे उसके जो इम्पोर्टेंट पोजीशंस थी उनके ऊपर इन्होंने वर्क किया था। साथ ही साथ इन्होंने स्कॉलर एज अ स्कॉलर भी कंट्रीब्यूशंस दिया था।
इनका जो फर्स्ट वॉल्यूम्स है, फर्स्ट वॉल्यूम्स के अंदर जो मुस्लिम रूलर्स हुए इंडिया के अंदर, उन जो 1526 के अंदर जो लोधी डायनेस्टी थी उसका डिक्लाइन, उसका पतन कैसे हुआ, तो मुस्लिम रूलर्स के बारे में ये बताती है। अब सेकंड वॉल्यूम की बात करें तो सेकंड वॉल्यूम को लिखने का कंटेंट्स क्या था, तो जो मुगल रूलर्स थे उनका टाइम पीरियड के बारे में बताया, कब तक का, 1593 का। और थर्ड वॉल्यूम्स है वो जितने भी रीजनल किंगडम्स हुए इंडिया के अंदर, उन किंगडम्स का किस प्रकार से राइज हुआ, उत्थान हुआ, किस प्रकार से उनका फॉल पतन हुआ। अब यहाँ पर हम बात करेंगे जो Nizamuddin Ahmed हैं वो क्या है, अकबर के टाइम पीरियड के अंदर जितने भी कंट्रोवर्शियल्स जो डिस्प्यूट्स रहे, विवाद रहे, उनके बारे में इन्होंने लिखा। फॉर एग्जाम्पल हम देखेंगे कि अकबर के टाइम पीरियड के अंदर मजहर नाम का एक कंट्रोवर्शियल्स जो मुद्दा चल रहा था उसके बारे में किसने लिखा था, Nizamuddin Ahmed ने। इसकी अपोजिट में जो अबुल फजल थे उन्होंने इसके बारे में नहीं लिखा था। क्या रीजंस था कि उन्होंने नहीं लिखा था? अबुल फजल फर्स्टली तो अकबर के कोर्ट हिस्टोरियंस थे, दूसरा किस पोस्ट पर ये अपॉइंट थे, मीर बख्शी। तो मीर बख्शी कौन होता था, the in charge of the department of the army. तो हम वन वर्ड में कहें कि जो मीर बख्शी है वो सेना विभाग का प्रभारी होता था। तो उस नाते ये अकबर के टाइम पीरियड का क्रिटिकल इवेल्युएशन नहीं कर सकता था, आलोचनात्मक मूल्यांकन नहीं कर सकता था। ये जो गैप रह गया था अबुल फजल के टाइम पीरियड के अंदर, इन सब इश्यूज को फिलफिल फुलफिल करने का काम किसने किया, Nizamuddin Ahmed ने। अब हम ये देखेंगे कि Nizamuddin Ahmed की एक कृति है, उन्होंने जो बुक कंपोज की उस बुक का क्या नेम है, तवारीख, तवारीख आ अकबरी। और ये बुक बहुत ही ऑथेंटिक बुक मानी जाती है। इनके बाद के जितने भी आने वाले राइटर्स हैं इन्होंने इस बुक को बहुत ही ऑथेंटिक माना और इनसे बहुत सारी चीज़ें हैं वो बोरो की। तो फ्रेंड्स आई होप आप लोगों को ये टॉपिक क्लियर हुआ होगा। आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी तो आप मुझे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ अपने अदर फ्रेंड्स के साथ भी मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिनसे उन लोगों को बेनिफिट मिल सके। और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली नोटिफिकेशन समय समय पर मिलती रहे। तो।
इस वीडियो से पहले मैं Historiography से रिलेटेड और philosophy of history से रिलेटेड 22 वीडियोज बना बना चुकी हूँ। आप मेरे चैनल Study With Jenny पर जाकर देख सकते हैं, वहाँ पर विजिट कर सकते हैं। अब हम आज, आज का जो हमारा सेकंड स्कॉलर है उसके बारे में रीड आउट करेंगे। तो second scholar name is Abdul Qadir badayuni। तो Abdul Qadir badayuni थे वो अप, जब स्टूडेंट्स थे तो उसको History और लिटरेचर के अंदर बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था इसको रीड आउट करने का। इन्होंने अपनी स्टूडेंट लाइफ के अंदर History को रीडिंग और राइटिंग करने के लिए वो कई घंटे बिता देते थे। जो बदायूनी है वो एक इस्लामिक थियोलॉजी, इस्लामिक धर्मशास्त्र के साथ साथ इन्होंने संस्कृत को भी सीखा और क्लासिकल इंडियन म्यूजिक को भी सीखा था। अब अकबर के टाइम पीरियड में इन्होंने एज आ एम्प्लॉय भी वर्क किया। तो अकबर ने इनको एज आ एम्प्लॉय क्यों रखा? महाभारत का ट्रांसलेट करने के लिए Sanskrit into Persian, Persian means Parsi, Farsi language के अंदर। अब इनका जो फर्स्ट वॉल्यूम था उस फर्स्ट वॉल्यूम का टाइटल या इनकी जो कृति थी उसका क्या नाम था? मुंतखब तवारिख। तो ये, ये मुंतखब तवारिख जो इनकी बुक है वो किसकी History को कवर करती है? तो दिल्ली की जो सल्तनत पीरियड था उसको पूरे को कवर करती है। अब जो सेकंड इनका जो वॉल्यूम है वो अकबर के जो टाइम पीरियड है उसको कवर करता है। थर्ड वॉल्यूम अकबर के टाइम पीरियड के अंदर जितने भी स्कॉलर्स हुए, पोइट्स हुए, सूफी सेंट्स हुए, तो उनका जो टाइम पीरियड था अकबर के टाइम पीरियड के अंदर जो इनकी बायोग्राफिकल नोट्स थे उनको कवर करता है। अब हम बात करें कि जितनी भी अकाउंट्स बदायूनी ने लिखे वो बहुत ही रीडेबल हैं, उनके अंदर हमें बहुत सारे इम्पोर्टेंट फैक्ट्स मिलते हैं। अब हम बात करेंगे कि जो बदायूनी की जो लिखने की स्टाइल थी वो कौन सी थी, तो ब्रेविटी थी। वन मार्क्स के लिए वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है ये क्वेश्चन। अब हम बात करेंगे कि इन्होंने जो फर्स्ट वॉल्यूम लिखा उनके लिए जो इंफॉर्मेशंस गैदर्ड की वो एक जगह से नहीं ली, उन्होंने अनेक सोर्सेस से इनकी इंफॉर्मेशन को कलेक्ट किया जो हमें आज के टाइम पर नहीं मिलते हैं। अब हम बात करें कि जो बदायूनी है वो एक इंडिपेंडेंट माइंडेड पर्सन है। इन्होंने जितना भी वर्क किया इंडिपेंडेंटली रूप से किया। अब जो बदायूनी है इन्होंने जो सेकंड वॉल्यूम्स लिखा तो इनका सेकंड वॉल्यूम्स जो लिखा गया है उसके साथ साथ हमें अबुल फजल का जो अकबरनामा है उसको भी रीड आउट करेंगे तो हमें ज़्यादा नॉलेज किससे मिलेगी, जो बदायूनी ने अपना सेकंड वॉल्यूम लिखा है तो हम अकबरनामा से उसका कंपैरिजन कर पाएंगे, कौन कौन सी बातों को अबुल फजल ने नहीं लिखा उन बातों को बदायूनी ने लिखा है।
अब हम बात करें कि जो बदायूनी है उन्होंने अकबर के टाइम पीरियड के अंदर बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस थे, उनके ऊपर भी प्रश्न चिन्ह लगाए, उनको भी एज अ डिस्प्यूट्स खड़ा किया। यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया गया है कि इनके टाइम पीरियड में, बदायूनी के टाइम पीरियड में एक पोस्ट हुआ करती थी किरोड़ी। तो किरोड़ी नाम का जो व्यक्ति था उनके बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो किरोड़ी जो एक पोस्ट हुआ करती थी उसका, उसके बारे में बताया कि वो, वो किरोड़ी जो पोस्ट है वो काफ़ी विफल रही और उसकी वजह से बहुत सारे डिजास्टर्स, प्राकृतिक आपदाओं को भुगतना पड़ा। अब जो बदायूनी है तो बदायूनी, बदायूनी के साथ साथ हमें किसको रीड आउट करना होगा, जो अबुल फजल है उसको रीड आउट करना होगा। Nizamuddin Ahmed ने भी काफ़ी उनका इस बात को लेकर सपोर्ट किया है। अब हम बात करें कि जो अबुल फजल है इसके विपरीत में जो Nizamuddin Ahmed हुए हैं, तो अकबर का जो इबादत खाना है, इबादत खाना में किसके बारे में चर्चाएँ होती थी, धार्मिक वाद विवाद होते थे, धार्मिक चर्चाएँ होती थी, रिलीजियस डिस्कशंस होते थे, तो उसके बारे में भी किसने डिस्क्राइब किया है, बदायूनी ने किया है। सेकेंडली जो अकबर के टाइम पीरियड के अंदर जो मुस्लिम ऑर्थोडॉक्सी थी, मुस्लिम जो रूढ़िवादी लोग थे, उस, उनको भी लेकर अकबर के साथ कई प्रकार की रिलीजियस जो कंट्रोवर्सीज हुई उनके बारे में भी किसने बताया है, बदायूनी ने उसके बारे में भी बताया है। तो हम कुल मिला के बात कह सकते हैं कि अकबर के टाइम पीरियड के अंदर जितनी भी रिलीजियस कंट्रोवर्सीज हुई उन सब कंट्रोवर्शियल इश्यूज के बारे में किसने लिखा, मैं बदायूनी ने लिखा था। लेकिन इस सब कंट्रोवर्शियल इश्यूज से बच, कौन बचा था, जो अबुल फजल था, उसने अकबरनामा के अंदर इतना अच्छे से क्रिटिकली एनालिसिस नहीं किया था। अब बदायूनी का जो दूसरा वॉल्यूम है उसके अंदर हमें पता चलता है कि अकबर का जो टाइम पीरियड था, अकबर के टाइम पीरियड के अंदर जितने भी, जितनी भी जो बातें अकबरनामा के अंदर नहीं लिखी गई थी, तो हमें जो बदायूनी की जो बुक है उसके साथ साथ अबुल फजल के अकबरनामा को भी रीड आउट करना चाहिए। तो इससे हम इन दोनों को, दोनों को रीड आउट करने के बाद ही अकबर के टाइम पीरियड को बहुत अच्छे से समझ पाएंगे। तो I hope friends आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो आप मेरी वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। तो thanks for watching my video.